Hey guys, welcome to Devbhoomi Career Point. तो कैसे हैं आप लोग? तो देखिए, आपका DElEd का भी entrance exam होगा दोस्तों, उसमें किस प्रकार के आपके reasoning के प्रश्न पूछे जाएंगे, ये डाउट यहाँ पे क्लियर होगा दोस्तों। देखिए, 50 क्वेश्चन आपके reasoning के पूछे जाने हैं Uttarakhand DElEd entrance exam में, जिसमें आपके वर्बल reasoning और नॉन वर्बल reasoning दोनों तरह के क्वेश्चन होंगे। यानी कि जो फिगर वाले क्वेश्चन आते हैं, चित्र वाले क्वेश्चन आते हैं, वो भी पूछे जाएंगे और अन्य जो नॉर्मल reasoning के क्वेश्चन होते हैं वो भी पूछे जाएंगे। ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिस करने की आवश्यकता है। और reasoning में कम से कम आपको, अगर आप सिलेक्शन चाहते हैं तो कम से कम 40 प्लस स्कोर आपको करना ही होगा, तब जाके आप एक फाइट बैक स्कोर में आ पाएंगे। और जनरल के लिए मैं आपको बोलूँ लगभग 150 प्लस आपको स्कोर करना होगा अगर सीट चाहिए तो, क्योंकि बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, 50 सीटें होती है केवल एक जनपद में। ठीक है, तो यहाँ पे हम देखेंगे 2017 का जो पेपर हुआ था उसमें reasoning के किस तरह के प्रश्न पूछे गए थे और उनका सॉल्यूशन भी मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है, इस तरह के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। गीता सीता से अधिक सुंदर है लेकिन रीता जितनी सुंदर नहीं है। यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, गीता जो है वो सीता से तो अधिक सुंदर है लेकिन रीता जितनी सुंदर नहीं है। तो सिंपली इसमें आपको ये पता करना है कि सबसे सुंदर कौन है, बीच का कौन है और लास्ट कौन है। ठीक है, तो गीता जो है सीता से अधिक सुंदर है, यानी कि जो गीता है वो सीता से अधिक सुंदर है। ठीक है, लेकिन रीता जितनी सुंदर नहीं है, यानी कि जो रीता होगी दोस्तों वो सबसे ज़्यादा सुंदर है इनमें। ठीक है, तो रीता आ गई टॉप में। अब यहाँ पे दिए गए हमको कथन विकल्प, अब बताना है कौन सा सही होगा इसमें। तो सबसे पहला देखिए, सीता रीता से ज़्यादा सुंदर है, ये सीता है रीता से ज़्यादा सुंदर है, क्या ये कथन सही है? नहीं है, ये गलत हो गया। अगला देखिए, रीता गीता जितनी सुंदर नहीं है, रीता गीता जितनी सुंदर नहीं है, हाँ नहीं है ऑब्वियसली, क्योंकि उससे ज़्यादा ही है वो। ठीक है, उससे ज़्यादा है तो ये भी कथन क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। अगला देखिए, गीता रीता से ज़्यादा सुंदर है, गीता जो है वो रीता से ज़्यादा सुंदर है, तो ये भी बिल्कुल गलत हो जा रहा है दोस्तों, क्योंकि रीता सबसे ज़्यादा सुंदर है ना, गीता रीता से ज़्यादा सुंदर नहीं है। चौथे कथन पे आते हैं, सीता गीता जितनी सुंदर नहीं है, जो सीता है दोस्तों वो गीता जितनी सुंदर नहीं है, यानी कि ये कथन बिल्कुल सही है इसमें। ठीक है, क्योंकि सीता जो है गीता से थोड़ा कम सुंदर है ना, तो यहाँ पे हमको यही क्रम तो दर्शाया गया है, जो सीता है हमारी वो गीता जितनी सुंदर नहीं है, यानी कि ये कथन सही हो जाएगा। ऑप्शन डी इसमें बिल्कुल सही है। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चन आएंगे, या तो हाइट वाले क्वेश्चन आ जाएंगे, या आपका मोटाई वाले क्वेश्चन आ जाएंगे, या बाहर वाले क्वेश्चन आ जाएंगे इसी में कि वो इससे भारी है, पी ओ आर से भारी है, क्यू इससे कम हल्का है, तो आपको फिर ऐसे ही कथन दिए होंगे और आपको सही ढंग से व्यवस्थित करना होगा, सही यहाँ पे आंसर पिक करना होगा। तो अच्छे से इस क्वेश्चन को आपने सबसे पहले रीड करना है, रीड करने के बाद समझना है, उसके बाद व्यवस्थित करना है उन नामों को या जो भी क्रम दिया है, तब जाके आप सही आंसर कर पाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। <clears throat> अगला क्वेश्चन है देखिए, चार टीमें हैं, T one, T two, T three और टी फोर। इन्होंने एक क्रिकेट, क्रिकेट प्रतियोगिता में भाग लिया। टीम टी थ्री ने सबसे कम रन बनाए, टीम टी टू ने टीम टी फोर से अधिक रन बनाए, परंतु टीम टी वन के बराबर नहीं बना पाए। कौन सी टीम ने सबसे तीसरे सबसे अधिक रन बनाए, यानी कि तीसरे नंबर की टीम कौन सी थी रन बनाने में, ये बताना है आपने। फिर से वही हमने करना होगा दोस्तों। देखिए चार टीमें दी गई हैं। सबसे पहले कथन में जाते हैं कि टीम टी थ्री ने सबसे कम रन बनाए, टीम टी थ्री जो है सबसे कम रन बनाया, यानी कि सबसे नीचे है ये, ठीक है। अगला क्या कथन बोलता है देखिए, टीम टी टू ने टी फोर से अधिक रन बनाए। जो टी टू है हमारे पास, इसने टी फोर से अधिक रन बनाए, लेकिन टी वन के बराबर रन नहीं बना पाई, यानी कि जो सबसे टॉप की टीम है वो टी वन है, तो सबसे ऊपर आ जाएगी दोस्तों टी वन, फिर आ जाएगी हमारी टी टू, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आप। फिर हमारे तीसरे नंबर पे आ जाएगी टी फोर टीम, और सबसे कम रन बनाने वाली है टी थ्री। तो सिंपली आंसर आ गया आपका। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि कौन सी टीम ने तीसरे सबसे अधिक रन बनाए, तो तीसरा सबसे अधिक रन बनाने वाली टीम है टीम टी फोर, यानी कि फिर से ऑप्शन डी सही आंसर हो गया, टी फोर तीसरे नंबर पर रही स्कोर के मामले में, ठीक है। फिर से समझिए दोस्तों इस क्वेश्चन को, देखिए चार टीमें हैं, टीम टी थ्री ने सबसे कम रन बनाए, टी थ्री सबसे बॉटम में है, टीम टी टू ने टीम टी फोर से अधिक रन बनाए, टीम टी टू ने टी फोर से अधिक रन बनाए, लेकिन टी वन से अधिक रन नहीं बना पाई, यहाँ पे ये भी लिखा गया, तो इसका मतलब टी वन सबसे टॉप में है, ठीक है। तो ये क्रम हो जाएगा। अगर आप ये कर लेते हैं तो बिल्कुल आंसर आपका क्लिक हो जाएगा वहाँ पे, फिर बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं रहेगा आपको, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अभी आज जितने क्वेश्चन लाया हूँ आज इसमें आपको जो हमारी वर्बल रीजनिंग है उसके क्वेश्चन नहीं है, कुछ क्वेश्चन अभी देखने को मिलेंगे, और फिर जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो फिर वो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे आपको। अगला देखिए, निम्न में से असंगत का चयन कीजिए। तो इनमें एक असंगत है यानी कि बेमेल है, कौन सा बेमेल हो जाएगा ये बताना आपने, ठीक है। पीतल है, चांदी है, तांबा है, लोहा है। तो यहाँ पे दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, पीतल, ठीक है। पीतल जो है दोस्तों इसमें बेमेल है, ठीक है। पीतल क्योंकि क्या है दोस्तों, पीतल एक मिश्र धातु है, पीतल मिश्र धातु है, ये मुक्त धातु नहीं है ना, जैसे बाकी जो धातु है, चांदी देखिए एक मुक्त धातु है, और तांबा एक मुक्त धातु है, लोहा एक मुक्त धातु हो गई, मतलब सिंगल धातु है। लेकिन जो पीतल है ये हमारी मिश्र धातु होती है, ठीक है। तो आपको पता होगा पीतल जो हमारी है मिश्र धातु होती है, तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा। अब मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, चलिए पीतल जो है किन दो धातुओं की मिश्र धातु होती है बताइए। अगला देखिए, सायंकाल साढ़े आठ बजे घड़ी के घंटे एवं मिनट की सुइयों के बीच का कोण क्या होगा। ये क्वेश्चन बहुत बार आता है और इसके लिए मैंने आपको एक शॉर्टकट ट्रिक भी बताई है, एक छोटा सा फॉर्मूला आपको अप्लाई करना होता है इसमें और आपका आंसर आ जाता है, ठीक है। तो सायंकाल साढ़े आठ बजे है दोस्तों, ठीक है, साढ़े आठ के टाइम पे आप देख सकते हैं कि जो हमारी घड़ी की सुइयाँ हैं वो लगभग किस कंडीशन में होती है, ये वाली कंडीशन होती है साढ़े आठ में, ठीक है। तो ये कोण बताना है अब आपने घंटे और मिनट की सुई के बीच। तो इसके लिए देखिए दोस्तों एक सिंपल सा फॉर्मूला है जो आपने यहाँ पे अप्लाई करना है। फॉर्मूला क्या है दोस्तों, थर्टी एच माइनस साढ़े पाँच एम, ठीक है। यानी कि जो घंटा है, घंटे को आपने तीस से गुणा कर देना है और जो मिनट है दोस्तों, मिनट को आपने साढ़े पाँच से गुणा करना है। बात हो रही है साढ़े आठ बजे की, ठीक है, तो घंटे कितने हो गए, तीस गुणा आठ, ठीक है, घंटे आठ हो गए ना, साढ़े आठ की बात हो रही है, घंटे आठ हो गए, माइनस साढ़े पाँच इंटू मिनट, मिनट कितने हैं, तीस मिनट हैं, आठ बज के तीस मिनट की बात हो रही है ना, आठ घंटे हो गए, तीस मिनट हो गए। बस इसको हल कीजिए आप, आठ गुणा तीस करूंगा तो कितना हो जाता है, ये हो जाएगा दो सौ चालीस, ठीक है, माइनस साढ़े पाँच को अगर मैं तीस से गुणा करता हूँ तो ये कितना हो जाता है दोस्तों, तो ये हो जाता है फाइव थ्री जा फिफ्टीन और फाइव थ्री जा fifteen sixteen, one sixty five. तो अगर मैं दो सौ चालीस में से यहाँ पे एक सौ पैंसठ को घटाता हूँ दोस्तों, तो दो सौ चालीस में से एक सौ पैंसठ को घटाने के बाद हमारा मिलता है दोस्तों कितना, पिझहत्तर डिग्री, ठीक है, कितना हो जाएगा, पिझहत्तर डिग्री, ठीक है, सेवेंटी फाइव आएगा ना इसका आंसर, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो साढ़े आठ बजे घंटे और मिनट की सुइयों के बीच कोण हो जाएगा पिझहत्तर डिग्री। आपको ये फॉर्मूला याद रखना है हमेशा, साढ़े आठ बजे हो, साढ़े नौ बजे हो, ढाई बजे हो, चार बजे हो, दो बजे हो, तो आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, तीस एच माइनस साढ़े पाँच एम, यानी कि मिनट, मिनट जो होंगे उनको आप साढ़े पाँच से गुणा करेंगे, घंटे जो होंगे उनको आप तीस से गुणा करेंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये आगे देखिए वर्बल रीजनिंग का क्वेश्चन, प्रश्न आकृतियां दी हैं, आपको ध्यान से देखना है कैसे ये आगे बढ़ रही है आकृतियां, और एक आकृति मिसिंग है तीसरे नंबर वाली, यहाँ पे उत्तर आकृति आपको बतानी है कौन सी फिट होगी, ठीक है। तो सिंपली आप देख रहे हैं दोस्तों, तो देखिए पहली आकृति ये है, दूसरी आकृति में क्या हो रहा है देखिए ध्यान से समझिएगा। दूसरी आकृति में ये रोटेट हो रहा है, देखिए रोटेट हो रहा है तो ये जो हिस्सा है यहाँ पे आ जा रहा है। तीसरी आकृति में क्या होगा, ये फिर रोटेट होगा, यानी कि ये हिस्सा ऊपर आ जाएगा, ये वाला ये हिस्सा ऊपर आएगा तो यहाँ पर ट्रायंगल हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सर्किल हो जाएगा, ठीक है। तो यानी कि ऊपर ये और ऊपर आयत, नीचे ट्रायंगल और ये सर्किल वाला जो हमारा आंसर है ये ऑप्शन सी में है दोस्तों, ठीक है। ये वाला <coughs> ये वाली आकृति फिट हो जाएगी यहाँ पे, ठीक है, तो ये वाली आकृति हो जाएगी इसमें। तो यहाँ पे देखिए आकृतियों को आपने देखना पड़ता है कि ये कहाँ लेफ्ट रोटेट हो रहा है, राइट रोटेट हो रही है, या आगे पीछे खिसका रहा है, या ऊपर नीचे कर रहा है। ध्यान से इसको समझना होता है। बहुत सिंपल ये क्वेश्चन होते हैं, कठिन नहीं होते, लेकिन थोड़ा भी चूक हो जाती है तो फिर आपका क्वेश्चन गलत हो जाता है, ठीक है। तो बहुत ध्यान से देखेंगे ऐसे क्वेश्चनों को एग्जाम में। अगला देखिए, यदि किसी सांकेतिक भाषा में थ्री वन फाइव टू थ्री को काउ लिखा जाए और three one two one five three double one को क्लॉक लिखा जाए तो इसको क्या लिखा जाएगा। तो इसमें सिंपली कोडिंग हुई है, जो हमारा वर्णमाला में क्रम होता है, अल्फाबेटिक क्रम होता है, उसी को लिखा गया इसमें। सीधे देखते हैं, देखिए सबसे पहले हम काउ देखेंगे, सी ओ डब्ल्यू, काउ को क्या लिखा है, सी का जो है तीसरा सीरियल नंबर है, ओ का फिफ्टीन होता है दोस्तों, ठीक है, और डब्ल्यू का ट्वेंटी थ्री होता है, ठीक है। तो सिंपल उसने ऐसा ही लिखा है। दूसरा क्लॉक, देखिए क्लॉक को उसने लिखा है, क्लॉक में लिखा है C L O C K clock को लिखा देखिए सी का तीसरा है और एल का बारह हो गया, ठीक है, ओ का फिर से पंद्रह हो गया और सी का थ्री हो गया और के का इलेवन हो गया। अब तो यहाँ पे आपने ये देखना है कि ये किसके लिए यूज़ होगा दिए गए ऑप्शंस में से। तो फोर्टीन है, ठीक है, तो नंबर जो हमारे पास फोर्टीन नाइन सेवन एट, एक मिनट फिर से लिखते हैं, fourteen nine seven eight twenty, इसको क्या लिखा जाएगा? तो सबसे पहले फोर्टीन पे आइए आप, ठीक है। फोर्टीन किसका क्रम है, अल्फ़ाबेटिक क्रम है फोर्टीन, तो फोर्टीन होता है दोस्तों एन का, ठीक है। नाइन किसका होता है, आई का। सेवन किसका होता है, जी का, ठीक है। और एट किसका होता है, एच का। और ट्वेंटी किसका होता है, टी का, ठीक है। तो ये हो जाएगा नाइट, यानी कि जो ये कोड है fourteen nine seven eight twenty, ये नाइट के लिए यूज़ होगा, यानी कि आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। तो ऐसे करना है, बहुत सिंपल होता है ये। और कोडिंग वगैरह सबसे पहले मैंने हमेशा बोला, जब भी आप एग्जाम में बैठेंगे तो एग्जाम में बैठते समय आपने ए बी सी डी ये जो <coughs> इनका क्रम होता है उसको ज़रूर मेंशन कर लें, आपका टाइम बचेगा और आप कर पाएंगे। जो इतना सीरियल होता है छब्बीस तक, उसके लिए भी मैंने एक शॉर्ट ट्रिक दी थी, रीजनिंग वाली प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। अगला देखिए एक इक्वेशन दी गई है यहाँ पे, इस इक्वेशन में कौन सा सूटेबल चिन्ह आएगा। इक्वेशन है देखिए दो, दो के बाद क्वेश्चन मार्क है, फिर छः है दोस्तों, माइनस बारह भागा चार प्लस टू बराबर ग्यारह। तो इसमें आपने चारों, इस ऐसे क्वेश्चनों में क्या होगा दोस्तों, ये डायरेक्ट आंसर तो आ नहीं सकता, इसमें आपने चारों जो यहाँ पे सिंबल है इनको यूज करना पड़ेगा। चारों सिंबल यूज करने के बाद जिस सिंबल के थ्रू ये सही आंसर आएगा वही राइट आंसर होगा। और ऐसे क्वेश्चनों को हमेशा हल करते हैं हम बॉडमास से। किससे करते हैं हम? बॉडमास से, ठीक है। बॉडमास क्या है भाई? तो बॉडमास सबसे पहले ब्रैकेट ऑफ, यानी कि अगर सबसे पहले ऐसे क्वेश्चन में ब्रैकेट होता है, कोष्टक होता है, वो खुलता है, फिर ऑफ यानी का, डी से हमारा हो गया, फिर देखिए यहाँ पे डिवाइड, सबसे पहले भाग होता है, एम से हो गया मल्टीपल, मल्टीप्लाई हो गया, फिर उसके बाद एडिशन होता है, फिर सब्ट्रैक्शन होता है। यानी कि यहाँ पे हमें अब ब्रैकेट और ऑफ तो नहीं दिख रहा, लेकिन D M A S use होगा। यानी कि सबसे पहले ऐसे क्वेश्चन में हम करते हैं भाग वाली इक्वेशन को, उसके बाद हम मल्टीप्लाई वाली इक्वेशन को करते हैं, फिर हम एडिशन वाली जोड़ वाली प्रक्रिया को करते हैं, फिर लास्ट में घटाने वाली प्रक्रिया को करते हैं। इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन डी होगा, ऑप्शन सी होगा इसका सही आंसर, ठीक है। इसमें गुणा का चिन्ह आएगा जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे, देखिए मैं करके दिखाता हूँ आपको, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन है देखिए दो, उसके बाद क्वेश्चन मार्क है तो यहाँ पे गुणा आ जाएगा, गुणा का चिन्ह होगा दो गुणा छः ऋण बारह भागा चार धन दो बराबर ग्यारह। तो जैसा कि मैंने आपको बताया बॉडमास, सबसे पहले डिवाइड वाली प्रक्रिया करेंगे ऐसी इक्वेशन में, यानी कि जो भाग वाला है, ठीक है, तो भाग वाला यहाँ पे देखिए, तो दो गुणा छः क्या हो गया, वैसा ही रखा हमने, दो गुणा छः ऐसा ही रहेगा, माइनस बारह में से <clears throat> बारह में अगर चार का भाग देते हैं तो कितना हो गया, तीन हो गया, प्लस टू बराबर इलेवन। अब देखिए दो गुणा छः, अब उसके बाद मल्टीप्लाई की प्रोसेस होगी, सबसे पहले भाग की फिर मल्टीप्लाई, तो दो गुणा छः कितना हो जाएगा बारह, छः दूना बारह, ठीक है, बारह ऋण तीन धन दो बराबर ग्यारह, ठीक है। तो अब देखिए ध्यान से, बारह में से तीन गया कितना हो गया, बारह में से तीन गया दोस्तों तो ये हो जाता है नौ, और नौ में प्लस का दो जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा ग्यारह, यानी कि ग्यारह बराबर ग्यारह इक्वेशन सॉल्व हो गई, ठीक है। तो यानी कि इस इक्वेशन में कौन सा चिन्ह आ रहा है हमारा, मल्टीप्लाई का चिन्ह आ रहा है। तो आपने हमेशा याद रखना है ऐसी इक्वेशन जब भी आएगी इसमें कौन सा फॉर्मूला काम करता है, बॉडमास का, ठीक है, बॉडमास। इसी के अकॉर्डिंग चलेंगे। अगर आप पहले गुणा कर देते हैं, पहले जोड़ देते हैं समीकरण को, कभी उसका सही आंसर नहीं आएगा, ठीक है। ब्रैकेट और ऑफ नहीं है, का नहीं है, तो फिर आप देखिए सबसे पहले भाग करेंगे ऐसे समीकरण में, भाग के बाद गुणा वाली इक्वेशन को करेंगे, गुणा के बाद जोड़ वाली इक्वेशन को करेंगे, उसके बाद लास्ट में घटाने वाली इक्वेशन को करेंगे, तब जाके आपका आंसर सही आ पाएगा, ठीक है। अगला देखिए, दिए गए अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में क्रमबद्ध किया गया, किया जाए इस शब्द को, तो बाएं से दाएं और पांचवा अक्षर कौन सा होगा। तो यहाँ पे देखिए केमिस्ट्री वर्ड दिया गया है दोस्तों, ठीक है। केमिस्ट्री वर्ड को सबसे पहले आपने अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार ही व्यवस्थित करना है और उसके बाद इसका फिर हमने बाएं से दाएं और पांचवा अक्षर बताना है। तो केमिस्ट्री को अगर मैं अंग्रेजी वर्णमाला के हिसाब से व्यवस्थित करता हूँ तो ये सबसे पहले सी आएगा इसमें, ठीक है, केमिस्ट्री में सी आएगा, सी के बाद इसमें आ जाएगा दो, देखिए दोस्तों ई, ठीक है, ई के बाद आना चाहिए इसमें एच, एच के बाद आना चाहिए दोस्तों आई, ठीक है, आई के बाद आ जाएगा इसमें एम, एम के बाद आ जाएगा आर, आर के बाद आ जाएगा एस, एस के बाद आ जाएगा टी, टी के बाद आ जाएगा वाई, ठीक है। तो ये जो केमिस्ट्री वर्ड था हमारा, केमिस्ट्री वर्ड को अगर हम तोड़ें और अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार क्रम में रखें इन लेटर्स को, तो ये हमारे पास क्रम आ जाएगा। अब प्रश्नानुसार क्या बोल रहा है वो, प्रश्नानुसार ये बोल रहा है कि बाएं से दाएं और पांचवां अक्षर कौन सा होगा। तो बाएं से, ये बायां तरफ होता है, ध्यान रखेंगे। अब कभी भी ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो ये बायां तरफ है और ये दायां तरफ है, ठीक है, ये बायां है ये दायां है, तो बाएं तरफ से पांचवा बोल रहा है वो, बाएं तरफ से पांचवा, तो बाएं से दाएं और इधर को पूछ रहा है पांचवा, तो पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा, यानी कि पांचवा जो लेटर हो जाएगा वो एम हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी एम हो जाएगा, ठीक है। तो दाएं बायां दायां आपने हमेशा याद रखना है। पेज में भी ऐसा ही होता है, अगर आप पेज खोल लें कोई पेज में ये हिस्सा बायां होता है दोस्तों, ये दायां होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो पांचवा अक्षर हो जाएगा बाएं से दाएं और ये एम हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है, ठीक है। तो ऐसे अन्य वर्ड आ जाएगा आपका इस बार, उसको भी ऐसे व्यवस्थित करना पड़ेगा आपने पहले, फिर पूछ लेगा उसमें, तो आपको अच्छे से समझना है, ठीक है। तो दोस्तों ये थे कुछ चुनिंदा क्वेश्चन जो DElEd 2017 में आए थे। आगे के क्वेश्चनों को मैं बताऊंगा जल्दी आपको, ठीक है। समझ में आया वीडियो तो लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। बाकी आपकी कोई और डिमांड हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। जल्दी मिलता हूँ, अपना ध्यान रखिए। Thank you for watching. जय हिंद, जय उत्तराखंड।